मोलिक कर्तव्यों की जानकारी भी मोलिक अधिकारों के समान आवश्यक है उक्त विचार विशेष न्यायधीश एवं प्रभारी जीला न्यायधीश मनलेश्वर साधना महेश्वरी द्वारा समिधान दिवस के अवसर पर व्यक्त करते हुए यह जानकारी दी गई कि किस प्रकार समिधान में उलेखित प्रावधानों में भारत के प्रतेग नागरिकों के लेग कर्तव एवं अधिकारों के बारे में जानकारी बताई गई है जिसमें प्रत्यक विक्ति यदि मोली कधिकारों का पालन नियमित रूप से करे तो सभी को मोली कधिकारों का लाप स्वत ही प्राप्त हो जाएगा। मनलेश्वर भारत सिह रावत द्वारा किया गया। जिसमें प्रत्यक विक्ति यदि में प्रत्यक विक्ति यदि मोली कधिकारों का पालन नियमित रूप से करे द्वारा की रिपोर्ट। अधिक्षक यमुपादिक्षक गण, समथ करमचारी अधिवक्ता गण और यहां उपस्ति सभाजन। आप सभी जानते हैं कि आज 26 नमबर विती दिवस, अमिधान दिवस का उसर हैं। और भारत सर्थार के द्वारा एक वर्शी अभियान चलाए जाने के पिया रूप किया गयाता जिसके तार्टंबर में, माजदी सरोच न्याले नालसा के द्वारा इस अभियान को अनुमधित किया गया हैं। जो 26 नमबर 2011 से रेका, 26 नमबर 2013 से बचने के लिए हम लोग पीछे एलगते हैं। मैं ज्यादा नहीं बताना चाहूंदी हमारा समिधान हैं। हमें अधिकार दिये हैं। हम पर दाइप अधिरोपित किये हैं। हम सभी को अपने करतल्यों और अधिकारों की भनिभाती जानकारी हैं। या होनी चाहिए। विधी के समक्ष सभी समान होते हैं। और विधी की सभी को जानकारी है। यह कानूर की उपधारणा है। इसलिए कोई भारती नागरी यह नहीं कह सकता कि हमें भारत के कानूर का ग्यान नहीं है या हमें भारत के सम्हीधान का और उसमें उपगंधित अनुच्छेदों में दिये गए क्राउधान का ग्यान नहीं है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें